दोस्तों, काफ़ी लोगों के कमेंट आ रही थी कि option trading में ऑप्शन को बाय और सेल कैसे किया जाता है। तो सिंपल सा वीडियो बनाने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पर ऑप्शन को बाय और सेल कर सकते हो। तो आज मैं आपको लाइव और प्रैक्टिकली दिखाता हूँ कि कैसे आप ऑप्शन शेयर को बाय और सेल कर सकते हो। तो हम अपने Angel One के अकाउंट में लॉगिन हो चुके हैं। आपके पास जो भी डीमेट अकाउंट हो सब में प्रोसेस सेम होता है। जैसे आप अपने Angel One के अकाउंट में लॉगिन होंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन दिखाई देगा। आप सिंपल यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा। तो आप यहाँ पर निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों में option trading कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको निफ्टी फिफ्टी में option trading करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर सिंपल आपको बाय का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपल यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे कॉल के ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। आप इनमें से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं आपको सिंपल सिखाने के लिए कोई भी एक कॉल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर उन्नीस हज़ार आठ सौ का कॉल सिलेक्ट करके एक कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होके आएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, कैरी फॉरवर्ड और इंट्राडे। Option trading में हम हमेशा कैरी फॉरवर्ड ही सिलेक्ट रहने देते हैं। और यहाँ पर नंबर ऑफ लॉट दिखाई दे रहा होगा, आप अपने हिसाब से यहाँ पर लॉट डाल दीजिए। मैं आपको सिंपल यहाँ पर सिखाने के लिए एक लॉट यहाँ पर डाल देता हूँ और मार्केट सेलेक्ट करके यहाँ पर सिंपल बाय के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपका ऑर्डर यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा। आप यहाँ पर ऑर्डर पे जाकर देख सकते हो। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि उन्नीस हज़ार आठ सौ का हमने कॉल बाय किया था। अभी हमें वन फिफ्टी रुपीज़ का लॉस दिखाई दे रहा है क्योंकि मार्केट अभी नीचे गिर रहा है और हमने call option buy किया है। जब मार्केट ऊपर जाएगा तब हमें यहाँ पर प्रॉफिट दिखाई देगा। तो चलिए अब हम अपना स्टॉप लॉस लगाते हैं। स्टॉप लॉस लगाने के लिए सिंपल आपने जो ऑप्शन खरीदा है उस पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा स्टॉप लॉस। सिंपल यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने उसी तरह से पेज ओपन होके आएगा जब हमने call option को बाय किया था। सिंपल यहाँ पर कैरी फॉरवर्ड ही सिलेक्ट रहने देना है और आपने जितने भी लॉट खरीदे वो यहाँ पर डाल दीजिए। यहाँ नीचे आपको स्टॉप लॉस ऑर्डर का बटन दिखाई दे रहा होगा, सिंपल आपको इसे ऑन कर देना है। यहाँ पे आपको दो प्राइस दिखाई दे रही होंगी, ट्रिगर प्राइस और लिमिट प्राइस। लिमिट प्राइस पे आप अपने स्टॉप लॉस प्राइस डाल दीजिए। अभी मार्केट चला है वन रुपीज़ टेन पैसा, तो यहाँ पे मैं फिफ्टीन पैसे का स्टॉप लॉस लगाना चाहता हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे फिफ्टीन पैसा डाल देता हूँ। और ट्रिगर प्राइस पे वो प्राइस डालिए जो हमने लिमिट प्राइस डाली है उससे एक दो पॉइंट आगे की प्राइस डाल दीजिए। तो यहाँ पे मैं फिफ्टी फाइव पैसा डाल देता हूँ और यहाँ पे लिमिट ही सिलेक्ट रहने देना है और सेल के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर कंफर्म कर दीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर कंफर्म करोगे तो आपका ऑर्डर यहाँ पर पेंडिंग में दिखाई दे रहा होगा। तो जैसे ही मार्केट 55 पे आएगा तो हमारा ट्रिगर प्राइस हिट हो जाएगा और अब मार्केट 50 पैसे पे आएगा तो हमारा ऑर्डर एग्जिट हो जाएगा। और अगर आप स्टॉप लॉस ऑर्डर को कैंसिल करना चाहते हो तो सिंपल यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर कैंसिल ऑर्डर दिखाई दे रहा होगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए और यस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यस पर क्लिक करोगे तो आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।